सियासत होगी, सियासत होगी माँ के जैसी, सियासत होगी माँ के जैसी, सियासत होगी माँ के जैसी, सियासत होगी माँ के जैसी।
ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਵੇ ਤੇਰੇ ਥਾਣੇਦਾਰਾ, ਇਹਨੂੰ ਮਾਂ ਤੇ ਯਾਦ ਕਰਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ।
कि ये जेआईटी थी या जिन आईटी थी?
नवाज शरीफ पहले अखलाकी तौर पे उनको जाना चाहिए था, अब उसको कोई हक नहीं पहुंचता कि वज़ीर आज़म के लिए एक मिनट भी तरस जाए।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुशामदीद। आपका मेज़बान सैयद अली हैदर। नाज़रीन, आज जो सियासी अहम सियासी शख्सियत हमारे साथ मौजूद है, आपने अपनी सियासी ज़िंदगी में भी काफ़ी उतार चढ़ाव देखे, मुख्तलिफ अदवार देखे, नशीब फ़राज भी देखे, और अब एक अहम मोड़ पे जब हुकूमत आन खड़ी हुई है तो इनका और इनकी पार्टी का मौक़िफ़, इनकी पार्टी की स्टैंडिंग और इनकी पार्टी किस तरफ अपना वज़न डालती है वो बहुत अहमियत की हामिल बात है। हमें ज्वाइन किया है जनाब सेनेटर चौधरी Aitzaz Ahsan साहब ने। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर आप ही की परमिशन से मैं कुछ चीज़ें नाज़रीन के सामने रखना चाहता हूँ, क्योंकि उन चीज़ों पर आप जैसे सियासतदान और उससे भी आगे बढ़ के, जो कि वकालत आपका पेशा है, एक माहिर कानून का नज़रिया और व्यू जो है वो बहुत ज़रूरी है सर, क्योंकि अवाम में एक कन्फ्यूजन पाया जाता है कि चीज़ों को लेकर के। अच्छा नाज़रीन, आजकल जो चीज़ मीडिया पर, सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा गर्दिश कर रही है वो ये चीज़ है। सबसे पहले तो मैं एक चीज़ कोट कर दूं कि वॉरेन बफे का ये बड़ा मशहूर कहना है, कॉल है उसका, कि जो कि बहुत मारूफ और बहुत मशहूर बिजनेसमैन है, कि एक आदमी का एक सोर्स ऑफ इनकम नहीं होना चाहिए, एक कामयाब बिजनेसमैन के मुख्तलिफ सोर्सेज ऑफ इनकम होने चाहिए। तो जनाब आप सबको तहे दिल से मुबारक हो कि आपके प्राइम मिनिस्टर, जिनकी एजुकेशन, जिनकी तालीम माशाअल्लाह से एलएलबी है, वकालत के शोबे में उन्होंने ग्रेजुएशन की, लेकिन उन्होंने मुजज़ाना तौर पे मार्केटिंग का शोबा अख्तियार करते हुए दुबई की एक कंपनी में मार्केटिंग मैनेजर की मुलाजमत इख्तियार की। अपने चार से पाँच साल इस मुलाजमत के दौर में उन्होंने माशाअल्लाह तरक्की की और ऐसी तरक्की की कि हमारे लोग, हम लोग तो अक्सर ख्वाब देखते हैं उस तरक्की का, वो उस कंपनी के चेयरमैन बन गए। आगाज़ मार्केटिंग मैनेजर से होता है, चेयरमैन वो बन जाते हैं। और मैं चौधरी साहब की परमिशन से ही आप तक कुछ चीज़ें रखना चाहता हूं। नाज़रीन, आपने सोशल मीडिया पे ये अकामा का लेटर देखा जिसमें नवाज शरीफ साहब का नाम है और उनकी एजुकेशन लिखी हुई है। इसके साथ साथ आपने एफ ज़ी ई का वो कंफर्मेशन लेटर भी देखा जिसमें उन्होंने उनको अपना मुलाजिम, यानी आपका वज़ीर आज़म, आपके बॉसेस का भी बॉस, दुबई के अंदर एक कंपनी में अदना सा मुलाजिम है। ये हमारे मियाँ साहब की आजिज़ी और इनकसारी की एक बेहतरीन मिसाल है। इससे बढ़ के नाज़रीन, वो कॉन्ट्रैक्ट की कॉपी भी मौसूल हुई, वो कॉन्ट्रैक्ट की कॉपी कॉपी भी मौजूद है इस वक्त आप स्क्रीन पे देखेंगे थोड़ी देर में। उसकी टर्म्स एंड कंडीशन मैं सिर्फ आपको बताता चलूं, मकसद सिर्फ ये बताना है कि सिर्फ और सिर्फ अपने इक़्तिदार को दवाम और अपनी बनाई हुई दौलत को संभालने बचाने के लिए क्या क्या हरबे इस्तेमाल किए जाते हैं। जनाब मियाँ नवाज शरीफ साहब जहां मुलाजिम थे वहां पर उनको जो है वो आ, खाना भी फ्री था, उनकी ट्रांसपोर्टेशन भी फ्री थी और उनको ओवरटाइम के लिए 125 फीसद अलाउंस भी मिलता था। इसके साथ साथ कंपनी ये भी कहती है, company will provide air tickets for the employee at the beginning and end of his contract. उनको घर आने जाने के लिए कॉन्ट्रैक्ट खत्म और शुरू होने में उनको एयर टिकट भी कंपनी प्रोवाइड करेगी माशाअल्लाह। इसके साथ साथ साल में हमारे वज़ीर आज़म साहब को 30 छुट्टियां भी अलाउ की गई थी, ये भी उनकी इस मुलाजमत का ये सब कुछ हिस्सा था। और आखिर में ज़्यादा वक्त ना लेते हुए ये कंपनी जिसके हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब मार्केटिंग मैनेजर थे, उनकी मेडिकल फैसिलिटी का भी ख्याल रखेगी, अल्लाह ताला उनकी ज़िंदगी सेहत दे, लेकिन उनका नज़ला खांसी ज़ुकाम वो ये कंपनी खुद खर्चा बर्दाश्त करेगी। सर सेनेटर साहब, ये तो एक मुख्तलिफ बात थी। ये कागज़ सर जो आपके सामने है, अब इस कंपनी ने तस्दीक कर दी है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ Pakistan उस दौरान भी जब प्राइम मिनिस्टर थे, यानी इनकी 2014 तक की मुलाजमत यहाँ पे कंफर्म है। प्राइम मिनिस्टर का लीगल स्टेटस क्या रह जाता है सर ये कंफर्मेशन मिलने के बाद?
प्राइम मिनिस्टर का लीगल स्टेटस बिल्कुल टोटली अनकॉन्स्टिट्यूशनल हो जाता है। वज़ीर आज़म वो Pakistan का, और वो हल्फ जो लेते हैं, हल्फ में वो ये कहते हैं मैं किसी की तरफ से जानिबदार नहीं होऊंगा, कोई मेरी और लॉयल्टी वफ़ादारी नहीं होगी।
ठीक है,
अब वो वफ़ादारी तो एक गैर मुल्की कंपनी के साथ भी कर ली, उसके एवज़ तनख्वाह भी ले ली उसके, और अगर ये साबित हो जाए कि ये कागज़ सिर्फ अकामे के लिए नहीं था और वो दस हज़ार दिरहम उनको किसी अकाउंट में जाते भी रहे,
बिल्कुल होगी सर। सर बिल्कुल जाता रहे। आपने बड़ी खूबसूरत बात की सर। ये ये डॉक्यूमेंट आपके सामने है सर। ये अकाउंट मैं बता भी देता हूँ सर, कैपिटल एफजी का ये बीबीए अकाउंट है सर। अब बीबीए अकाउंट तो जो जो सैलरीड अकाउंट होता है वो तो कंफर्म कर देता है ना कि जनाब नौकरी भी थी और तनख्वाह भी थी और तनख्वाह आती भी थी सर। एफजी का अकाउंट है सर, अकाउंट नंबर 7814, कोई भी तस्दीक करवा सकता है जाके सर। और ये जनाब ये सर ये इनके पास आते भी रही है, ये मैंने आपके सामने भी रख दी सर। आपकी गुंजाइश या कोई शक रह जाता है सर?
नहीं, कोई शक नहीं रह जाता। अगर ये डॉक्यूमेंट्स वैलिड हैं तो कोई शक नहीं रह जाता, फिर तो उन पे फौजदारी मुकदमा बनता है, फिर तो आर्टिकल छः का मुकदमा बनना चाहिए।
जी अच्छा, नहीं इसमें गद्दारी कैसे आ गई सर इसमें?
गद्दारी नहीं, कॉन्स्टिट्यूशन के आ, से आपने एक हलफ लेके Pakistan से वफ़ादारी का हलफ लिया हो और आप कोई और मुलाजमत भी कर रहे हों, वो आपको डिस्क्वालीफाई नहीं करती, वो तो आपको आ, आ, आपकी जितने फैसले हैं उन पे एज वज़ीर आज़म उन पे आ, एक शक और शुबा पड़ पड़ जाएगा ना कि वो आपने Pakistan के आ, के मुफाद के लिए किए या आपने यूएई के मुफाद के लिए किए?
जी सर सर या उस गैर मुल्की कंपनी। हम्म।
डुअल नेशनैलिटी को क्यों नहीं बर्दाश्त करते कॉन्स्टिट्यूशन कि अगर डुअल नेशनैलिटी है तो आपने उधर भी हलफ लिया हुआ है, इधर भी हलफ लिया हुआ है।
ठीक है सर। सर।
आप मुलाजमत रियासत की करते हैं बतौर वज़ीर आज़म और आप कोई और मुलाजमत नहीं साथ कर सकते।
तो सर सज़ा क्या हो सकती है? एक तो डिस्क्वालिफिकेशन होगी ना, आप ओहदा आपको छोड़ना पड़ेगा। उससे आगे सर मुकदमा दर्ज हो गया, अगर ये बात साबित हो जाती है, क्योंकि अभी ये डॉक्यूमेंट्स ग़ालिबन कॉन्टेस्ट होंगे अदालत में।
हाँ। ये ज़रूर कंटेस्ट होंगे, ज़रूर कंटेस्ट होंगे।
ठीक है सर। लेकिन सर ये जेआईटी मतलब पागल तो नहीं है कि ऐसा सबूत दे जो कल को कल के गले पड़ जाए खुद ही। अगर ये मतलब झूठे साबित होते हैं ये डॉक्यूमेंट्स जो जेआईटी ने दिए हैं तो फिर तो जेआईटी फंसती है ना सर।
जेआईटी के ख़िलाफ़ ऑब्जर्वेशंस आ जाएंगी, पर जेआईटी का को ये तो नहीं होगा कि जेआईटी के ख़िलाफ़ फौजदारी मुकदमा बन जाए।
अच्छा।
नवाज़ शरीफ साहब उनके ख़िलाफ़ हतक इज़्ज़त का दावा फॉर डैमेजेस और यकीनन बहुत हैवी डैमेजेस का दावा ज़रूर कर पाएंगे अगर ऐसे डॉक्यूमेंट्स उन्होंने इस्तेमाल किए हैं जो कि जिनकी हकीकत नहीं है। पर बज़ाहिर on the face of it अगर ये डॉक्यूमेंट्स में हकीकत है तो फिर तो बहुत संगीन मसला है ना, बहुत संगीन मसला है कि आपका वज़ीर आज़म, आपका वज़ीर आज़म है, सारे मुल्क का चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है और एक गैर मुल्की फर्म का वो चीफ वो एक मार्केटिंग मैनेजर है।
जी, मार्केटिंग मैनेजर सर। आप आगाज़ देखें ना सर, चौधरी साहब, आगाज़ मार्केटिंग, फिर चेयरमैन बन जाते हैं माशाल्लाह, तरक्की उनको मिलती है, उनके काम से शायद वो कंपनी उनको खुश हो जाती है, उनको तरक्की देती है।
नहीं, असल में म, म, मसला और मामला ये है कि ये अकामा लेने के लिए जिस तरह ग्रीन कार्ड है ना, ये यूएई में ग्रीन कार्ड लेने के लिए एक उन्होंने ये तरीका रखा हुआ है।
जी बिल्कुल ठीक फरमा रहे हैं आप। सही
पर डॉक्यूमेंट तो मुलाजमत ही कहता है ना, हमने तो डॉक्यूमेंट दस्तावेज़ की पे जाना है और अगर दस्तावेज़ की सेहत साबित हो जाती है तो फिर तो उस दस्तावेज़ खुद बोलती है, चीखती है, चिल्लाती है कि वज़ीर आज़म ने अपनी वफ़ादारियाँ बांटी हुई थी।
सर। हम्म
वज़ीर आज़म किसी और हुकूमत की आ, के, के मुफाद को नहीं देख सकता सिवाय Pakistan के मुफाद को। हमने जब यमन में फ़ौज जाने का मामला था तो मैंने क्या तकरीर की थी जॉइंट हाउसेज में, डिबेट मैंने ओपन की थी।
जी जी ऐसा ही है।
गवर्नमेंट तो जाना चाहती थी, गवर्नमेंट तो फ़ौज भेजना चाहती थी। वो तो ख्वाजा आसिफ साहब वज़ीर दिफा वहाँ जाके और अश्योरेंसेस दे आए थे।
मतलब अंदर खानी काम
हाँ हाँ वो इनके देखे ना ताल्लुकात बड़े सऊदियों के साथ बड़े ज़्यादा थे। ये तो फ़ौज की लीडरशिप और पार्लियामेंट इसमें रास्ते में हायल आई। और मैंने अपनी तकरीर में क्या कहा था कि फ़ौज का काम है to protect and defend Pakistan.
हम्म। बिल्कुल सर, दुरुस्त है।
Against external aggression and internal insurgency. But Pakistan, not any other country, not Saudi Arabia, not Yemen.
sir, अच्छा सर, एक बड़ा यहाँ पे अहम सवाल है।
इसी तरह वज़ीर आज़म का भी की भी वफादारी कुल्ली मुकम्मल और खसूसन और सिर्फ Pakistan के।
Pakistan सर अच्छा सर, यहाँ पे एक बड़ी अहम बात है। Pakistan पीपल्स पार्टी ने मुख्तलिफ आरा परसेप्शन रहती है। आप कहते हैं हमने डेमोक्रेसी का साथ दिया, कई लोग कहते हैं बिल्कुल ऐसा किया, कई लोग कहते हैं आपने हुकूमत का साथ दिया, आप एक अंदर खानी एक, एक डील थी या कह लें एक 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 अनसेड आपका एक एग्रीमेंट था। खैर, अब ऐसा लगता है Pakistan पीपल्स पार्टी इस गिरती दीवार को धक्का के लिए धक्का देने के लिए तैयार है। इस्तीफे का मुतालबा आपने कर दिया, इसके लिए क्या तहरीक इंसाफ के साथ कोई कोई गठजोड़, कोई कोई ऐसे मिल के लाया अमल बनाएंगे आपके जी अब वज़ीर आज़म साहब को जो स्टेप डाउन होना चाहिए?
पहली तो बात यह है कि 2014 से ये बहुत मुख्तलिफ सूरत हाल है।
ठीक है सर।
2014 एक लश्कर कशी हो रही थी पार्लियामेंट पे और वज़ीर आज़म पे कि कनपटी पे पिस्तौल रख के और इस्तीफ़ा लेने की कोशिश थी, जिस पे हमने निज़ाम को बचाने का फैसला किया। 2017 में, 2016 और 17 में एक करप्शन का केस, और ये किसी ने साजिश नहीं की, किसी अंदरूनी साजिश नहीं है।
वो तो यही कहते हैं कि जो साजिश 2014 में की थी उसी लश्कर का गालिबन सिपह सालार बदल गया, लेकिन वही लश्कर और वही सब कुछ जो है ना वो दोबारा हमारे साथ किया जा रहा है, ये उनका कहना है।
हाँ, वो तो अगर कहते हैं कि वही साजिश हो रही है, फिर उस वक्त तो वो ज़हीरुल इस्लाम को और आर्मी चीफ को, राहील शरीफ को बीच में ला, लाते थे और इमरान खान भी एक तरह से लाते थे अंपायर की
ऐसे ही है सर। और अब आपको भी शामिल कर रहे हैं वो कि आप भी उसी साजिशी टोले का हिस्सा।
नहीं, हम तो अपोजिशन है ना एक, हमारा तो काम है कि हुकूमत को नोक पे रखना, हमारा तो काम है और हमने तो करना है कि हुकूमत को एम्बेरस भी करना है और हुकूमत की जो गलत पॉलिसी हैं और इस मामले में जो जराइम हैं उनको आश्कार करना, ये तो हमारा काम है।
राइट। ठीक है सर।
हमने तो हल्फ लिया है इस काम का वर्चुअली कि कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक।
तो सर मैं इसी इसी नुक्ते पे अगर आप इजाज़त दें मैं वक्फा ले लूँ सर, इसी नुक्ते पे वक्फा ले लूँ। नाज़रीन, बल्कि वक्फे पे जाने से पहले सर ब्रीफली सर मैं आपसे एक जुमला चुनना चाहूँगा। ये सब कुछ देखते हुए और अगर इसकी तस्दीक अदालत में हो जाती है, प्राइम मिनिस्टर के बचने के कोई चांसेस हैं? ये मैं ब्रेक के बाद थोड़े साहब से ये ये मैं उनके और ये बतौर माहिर कानून में उनसे ये सवाल कर रहा हूँ, सियासी सवाल का सिलसिला रहेगा ही रहेगा इतना कुछ होने के बावजूद। अच्छा, फ़कत प्राइम मिनिस्टर नहीं नाज़रीन, क्विकली ब्रेक से पहले उनके बच्चों का मुस्तकबिल क्या है और उनकी सियासी वरासत पाने वाली मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा, उनके पल्ले कुछ बचेगा कि नहीं बचेगा जिस पर वो अपनी मुस्तकबिल की सियासत कर सके? ब्रेक के बाद नाज़रीन, ब्रेक के बाद हाजिर है। ब्रेक में आ, हमने जिक्र किया था ब्रेक से पहले कि मरियम साहिबा का क्या बनेगा, तो जब मैंने ये सवाल छोड़ा तो ब्रेक के दरमियान चौधरी साहब से कुछ ऐसी गुफ्तगू हो रही थी जिसमें वो बता रहे थे, मिसालें देखे कि कुछ ऐसे ही वाकयात माजी में हो चुके हैं कि जहां इंसान, जहां पर झूठ बोलने वाला शख्स अपने झूठ का, अपने गुनाह का एक छोटा सा हिस्सा छोड़ के चला जाता है जो उसके खुद भी ख्याल में नहीं होता, और फिर वही सबब बनता है उसके पकड़े जाने का। सर, ये मरियम साहिबा के अब दो मसाइल यहाँ पर सामने आ गए। ये इनकी सियासी वरासत का बड़ा ही जाना माना नाम थी जो अब पता नहीं है होता है या था में चला जाता है। एक तो मोहतरमा की का जो ये जो नेस्कोल और नेल्सन है, इसकी बेनिफिशरी ओनर है सर, मैं इसको एस्टैब्लिश करना चाहूंगा। केस क्या यही है कि अगर मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा बेनिफिशियल ओनर करार पाती हैं इन कंपनीज की, तो बतौर मियां नवाज शरीफ साहब के डिपेंडेंट होने के जो कागजात उन्होंने 2013 इलेक्शन कमीशन में जमा कराए और फिर बाद में इन कंपनीज का जिक्र नहीं किया गया, इसका नुकसान सिर्फ मोहतरमा को है या फिर नवाज शरीफ को भी होगा?
नहीं, नवाज शरीफ को भी है, जिसने वो पेपर्स फाइल किए, जिसने अपनी डिपेंडेंट दिखाई, अपनी बेटी को अपने डिपेंडेंट दिखाया, और बेटी का भी बयान उसके उसको उसकी तस्दीक कर, करता है, क्रॉबरेट करता है कि मैं तो, मेरी तो कोई जायदाद Pakistan में भी कोई नहीं, बाहर तो बाहर है, और मेरे भाइयों की भी कोई जायदाद नहीं है।
अच्छा, हम्म, बाहर जी, हम्म, सर
तो इसमें तो उन्होंने खुद नवाज शरीफ भी फंसते हैं और वो भी फंसते हैं।
फंसते हैं सर।
हाँ,
अच्छा, इसमें एक और बड़ा सर नुक्ता है जो चूंकि आजकल सर उसकी वजह ये तमाम चीज़ें आपके सामने रखने की, आपकी राय बहुत मैटर करती है हम सब के लिए, क्योंकि बाज़ ऐसे मखसूस अखबारों और मीडिया हाउसेस में मखसूस किस्म के हमारे सहाफ़ी भाई वो ऐसा प्रोपेगेंडा फैला रहे हैं कि जनाब इस डॉक्यूमेंट की कोई हैसियत नहीं है। ये आज एक और स्टोरी है मुल्क के मारूफ अंग्रेज़ी अखबार की, और ये साहब जो हैं अहमद नूरानी साहब, जिन्होंने माफ़ी भी मांगी गलत स्टोरी की पिछले दिनों जो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का जे I T के हवाले से दी, सर वो कहते हैं कि जनाब ये जो B V I British Virgin Island company से तस्दीक जो करवाई गई है, ये तस्दीक की है वहाँ की फाइनेंशियल इन्वेस्टिगेशन अथॉरिटी ने, इसकी कोई हैसियत नहीं है। उसी तर्ज का जैसे Pakistan में एस ई सी पी रेगुलेट करती है सर ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस को, उसी तर्ज का एक इदारा वहाँ पर मौजूद है, उसका नाम है B V I S P I. ये कंफर्म अगर करता तो तब बात थी B V I F S C माजरत के साथ। लेकिन सर मैं यहाँ पे थोड़ी तफसील, चूँकि कंफ्यूजन आवाम के लिए ना आए और लफ्ज़ भी आसान इस्तेमाल करें, वो कहते हैं एफ आई ए की कोई हैसियत नहीं है, बी वी एफ एस सी अगर ये तस्दीक करे तो तब ये डॉक्यूमेंट कबूल है। लेकिन सर ये जो तस्दीक की गई है ये Attorney General Chambers Government of Virgin Island ने तस्दीक की है। इन्होंने लेटर भेजा है जे I T को, वाजिद ज़िया को, और कहा है कि हाँ जनाब ये बेनिफिशरी ओनर है। इस लेटर की कोई अहमियत है सर जो गवर्नमेंट ऑफ वर्जिन आइलैंड भेज रही है सर?
अहमियत है, आ, पर मेरे ख्याल में ये इस बहस में पड़ने की बजाय कि कौन सा इदारा इसमें
सर मिला ठीक है सर।
बा इख्तियार है इसको इसकी तस्दीक करने के, उसमें मरियम का ही तो मसला बन गया है ट्रस्ट डीड। जो ट्रस्ट डीड उन्होंने 2006 की दस्तखती बताई है, पेश की है और सुप्रीम कोर्ट में पेश कर दिया है, और वो फिर विकीपीडिया को, को भी चेंज करने की कोशिश, छेड़खानी वहाँ तक विकीपीडिया पे जो कैलिब्री फॉन्ट फॉन्ट लोगों को समझाने के लिए मैं बताता हूँ, रस्मुल ख़त, जिस तरह रस्मुल ख़त, वो आप वैसे बच्चे भी फॉन्ट को समझते हैं, पर बुजुर्ग बुजुर्ग हमारे कई फॉन्ट जो कंप्यूटर से ना आशना है वो फॉन्ट नहीं समझते, वो रस्मुल ख़त, वो रस्मुल ख़त जो कि 2006 में कंप्यूटर में आया ही नहीं था, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में कमर्शियली नहीं आया था, वो उस पर तहकीक हो रही थी उस पर वो, पर वो कमर्शियली अभी अवेलेबल नहीं था।
सर <laughs> वो तो मोजज़ा है सर। सर छेड़खानी करने को जी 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 सर, खत सर, राणा सनाउल्लाह साहब फोन कहते हैं उसको जी। हाँ सर, ऐसी वो चल भी रहा है सर जी। जी सर, रस्मुल खत हम इसको यही इस्तेमाल करते हैं, बिल्कुल ठीक है सर। सर नहीं आया था,
इन्होंने ख़त बना, ट्रस्ट डीड बनाई है तो उस रस्मुल ख़त से बनाई है जो जो, जो थे 2006 में, 2006 में नदारत था, 6 फरवरी 2006 की उस पर तारीख है, और इन्होंने दस्तखत इन्होंने भी किए हैं, सफदर ने भी किए हैं, और वो उस वक्त था ही नहीं।
2007 में आया। अच्छा ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही सर,
वो आ, अब बिल्कुल इस तरह है कि जिस तरह आप एक टाइपराइटर ऐसा इस्तेमाल करते हो जो 1940 में था ही नहीं, और 1940 की अपने आबाओ अजदाद की जानिब से एक सेल डीड, एक बैनामा बनाते हो और वो मॉडर्न कंप्यूटर लगा देते हो।
आ जाए सर। ये भी मुआजिज़ा हो सकता है शरीफ ख़ानदान का, आप इससे इससे इनकार तो ना करें। मैं सर बड़ी एक एक एग्जांपल आपके सामने कोट करता हूँ, फिर आप गुफ्तगू, आपको याद होगा नवाज शरीफ साहब जब जेटी से बाहर निकले तो उन्होंने कहा कि जनाब कि हमने उन्नीस सौ पैंसठ की जंग में भी इत्तफाक फाउंड्री से जो है वो हमने असला बनवा के दिया था, और रिपोर्ट में लिखा हुआ है इनके बयान के मुताबिक 69 में इत्तफाक फाउंड्री जो है सर वो वजूद में आ रही है। तो अगर वो मुआजिज़ा हो सकता है कि 69 में इत्तफाक फाउंड्री बन रही है लेकिन पैंसठ की जंग में वो असला बेचती रही है, तो ये भी मुआजिज़ा हो सकता है सर।
असल में इन्होंने एक बड़ा मंसूबा, ये सारा काम बड़े मंसूबे के तहत हुआ है और ये मंसूबा 20-25 साल से इन ऑपरेशन है।
ठीक।
वो है क्या, इन्होंने एक बेटे को बिठा दिया सऊदी अरब में, ये समझने की बात है, बड़ी आसान पर एक बेटे को बिठा दिया सऊदी अरब में।
अच्छा अच्छा सर,
सऊदी अरब में उसने बैंक अकाउंट खोल लिए, सऊदियों के साथ इनके साथ ताल्लुक भी थे, उसने अपनी बिजनेस करनी शुरू की। खुद Pakistan में रहे और एक बेटे को लंदन में बिठा दिया।
ठीक है सर,
अब जो ठेका भी दिया, और बड़े ठेके दिए, ऑरेंज ट्रेन है, मेट्रो बस है, नंदीपुर है, नंदीपुर तेईस अरब से सौ अरब तक तकरीबन ले गए हैं।
पहुंच गया सर।
जितनी कीमत ज़्यादा करते हैं उतना वो उसमें कमीशन ज़्यादा होती है। और वो ठीक कहते हैं कि Pakistan से पैसा नहीं जाता, वो उस फॉरेन फर्म को कहते हैं कि आप सऊदी अरब ये पैसा दे दें।
ठीक,
अब हुसैन नवाज को वो सऊदी अरब में जब पैसा मिलता है तो वहाँ रजीम, टैक्स रजीम कोई नहीं है, नो क्वेश्चंस आस्क्ड, चूंकि इनकम टैक्स कोई नहीं, वेल्थ टैक्स कोई नहीं, आप जितनी मर्जी दौलत रखें, पैसा लेके आए, पैसा लेके जाएं, free transfer of foreign exchange है, वहाँ सवाल ही कोई नहीं पूछता।
हम्म, नहीं है no no one ask, right sir.
वहाँ आप जितना रख लें, वहाँ वो पैसा, वो कमीशन और कटबैक का पैसा सीधा वहाँ चला जाता है, वहाँ वो लीगल हो गया क्योंकि कोई सवाल ही नहीं है, कोई टैक्स ही नहीं है।
अच्छा, तो तभी ये कहते हैं कि हमें बताएं कि हमने अपनी दौरे हुकूमत में क्या किया है, तभी ये बार बार इसी पे जोर दे रहे हैं।
हाँ, तो इसी पे कहते हैं ना वो उसका। अब वहां से वो बेटा कुछ तो भेजता है अपने भाई को लंदन में।
ठीक है सर,
अब जो पैसा लंदन में सऊदी अरब से जा रहा हो या बाहर से आ रहा हो, वहां भी नो क्वेश्चंस आस्क्ड है।
ऐसा ही है सर।
अच्छा, अब वहां वो प्रॉपर्टीज ले लेता है, इन्वेस्टमेंट करता है, और बड़ी बड़ी प्रॉपर्टीज हैं इनकी, सिर्फ ये नहीं है इल्फर्ड में ट्विन टावर और पता नहीं क्या कुछ इन्होंने ले रखा है।
हम्म, जी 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 जी,
और खुद Pakistan में बैठे गिफ्ट लेते हैं डेढ़ अरब रुपए का।
गिफ्ट ले लेते हैं सर।
अब गिफ्ट अगर बेटा बाप को या बाप बेटे को दे और थ्रू बैंकिंग चैनल्स दे तो Pakistan में भी टैक्स कोई नहीं है, नो क्वेश्चंस आस्क्ड।
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है सर।
सो ये इन्होंने एक स्कीम, एक पैटर्न बनाया हुआ है, एक प्लॉट, एक स्ट्रक्चर बनाया हुआ है, बड़ा बेहतरीन स्ट्रक्चर है कि जिसमें शरीफ खानदान कमाई भी कर रहा है और उस पे किसी मरहले पे कोई सवाल भी नहीं हो सकता।
अच्छा,
और
लेकिन सर एक बात ये आजकल बहुत ज़्यादा कही जा रही है, अब ये जो जेआईटी रिपोर्ट आई, ये एक पलंदा नहीं, इस तरह के नौ और है। मैं ब्रेक ले लूँ सर, ब्रेक के बाद ये सवाल आपसे करूंगा। ये कहते हैं सर कि ये साठ दिनों का काम ही नहीं है, ये कहते हैं चार साल यानी 2014 से पहले जब ये तहरीक शुरू हुई, धांधली की शुरू बात, ये तब से काम शुरू हुआ हुआ है, हमारे खिलाफ जो साजिश थी। और वो कहते हैं इतना काम, इतनी गहराई में जाना ये तो साठ दिनों में पॉसिबल ही नहीं है। चार साल से इसी काम के पीछे पड़े हुए थे, पनामा ऊपर से आ गया, जैसे कि वो ममनून हुसैन साहब कहते हैं ये अल्लाह की तरफ से पनामा आया जनाब, और फिर उन साज़िशी अनासर को मौका मिल गया कि जनाब अब घेरा तंग कर दो वज़ीर आज़म, प्राइम मिनिस्टर और उनकी फैमिली के बीच में। ये तो हिसाब से ये सवाल पूछूंगा, क्या इसमें कोई उनको शक की गुंजाइश है कि इतना ज़्यादा काम, इतना पलंदा साठ दिनों में हो सकता था या नहीं? ब्रेक के बाद। नाज़रीन, ब्रेक के बाद हाजिर हैं। जब तक सोमवार को सुप्रीम कोर्ट की नेक्स्ट हियरिंग का आगाज़ नहीं होता या कोई फैसला नहीं आता, तब तक इस वक्त Pakistan की फ़ज़ाओं में सवाए अफवाहों के अलावा और कुछ नहीं है। चौधरी साहब, अफवाह ये भी है, ये भी है कि अनकरीब सोमवार से पहले पहले ये बेंच पर एतराज़ उठा सकते हैं, बेंच की तब्दीली के लिए दरख्वास्त दे सकते हैं, नया बेंच तश्कील दिया जाए। तो क्या सर कानूनी तौर पे कोई जवाब बनता है कि इस रिपोर्ट का फैसला वही बेंच दे या ये कोई बाइंडिंग है या फिर बेंच तब्दील हो सकता है?
बेंच से पहले अली, मैं ज़रा उस पर आऊँगा, आपने जिस पे ब्रेक से पहले जो सवाल उठाया था वो बड़ा वाइटल सवाल था कि ये सारी साजिश 2012 से लेके ये आपने दिखाया कि ये ये साजिश हमारे, ये कह रहे हैं कि रिपोर्ट 60 दिन में ये बन ही नहीं सकती थी और ये पहले से तैयार की गई रिपोर्ट है।
जी सर। अच्छा, हाँ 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 जी सर, नहीं सकती सर। जी सर, हाँ जी, जिन IT ने तैयार किया जी।
जी नहीं, अब मैं ये पूछता हूँ, और ये रोब रिपोर्ट आप पढ़ें तो थ्रू आउट ये फोकस्ड है on the 13 questions raised by the Supreme Court.
वैसे यही इनका एतराज़ है, कहते हैं जी नहीं ये थी तेरह सवालों से बाहर निकले हैं, ये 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 एतराज़ है इनका।
नहीं नहीं ये नहीं नहीं तेरह सवालों पे तो वो वो जम के रहते हैं, तो वो जवाब ही तेरह सवालों का हर वक्त दे रहे हैं।
आपने पढ़ी है लेकिन आप कहते हैं नहीं ये फोकस्ड है। ठीक है,
वो सारे सेक्शन इस रिपोर्ट में, वॉल्यूम इसमें सारे वो है ही तेरह सवालों से मुतल्लिक।
कोई शक नहीं सर, वो आगाज भी इसी से कर रहे हैं, ठीक कह रहे हैं sir.
आगाज भी, और जहां भी देखोगे आप वो तेरह सवालों का हर सेक्शन, इसके सात सेक्शन है उसमें।
The scope and key focus areas of JIT investigation report start में कह दिया उन्होंने।
अच्छा, अब तेरह सवाल भी क्या 2012 में इन जजों ने बना लिए थे और एफआईए को दे दिए थे कि इन तेरह ये तेरह सवाल हम 2017 में तुमसे पूछेंगे, तुम तैयारी कर लो।
हम्म हम्म तो सर साठ दिनों में मुमकिन है इतना, इतनी डिगिंग मुमकिन है?
बड़ी मेहनत की है, बड़ी मेहनत की है,
अच्छा, तो इसमें तो कोई शक नहीं, जितना काम हुआ हुआ है सर, ये ये जो आठ
हाँ हाँ बड़ी साठ दिनों में ओवर टाइम लगा के और एसईसीपी का और एफआईए का और नैब के नुमाइंदे, उनका तो काम ही इकोनॉमिक क्राइम और कमर्शियल क्राइम्स का, वाइट कॉलर क्राइम्स पे है, वो ये तो बिल्कुल ही
हम्म तो सर बेंच की तब्दीली के ऊपर अब आपको लगता है कि इनके पास ये कानूनी क्या कह लें गिमिक्स होंगे जो ये खेल के टाइम कुछ जो है वो हासिल कर लेंगे, बेंच तब्दील होगा, नया बेंच, वो कुछ अगर नया बेंच फर्ज करें बन जाता है, चीफ जस्टिस साहब बना देते हैं, तो सर क्या जितनी जितनी स्मूथली ये प्रोसीडिंग जो है वो हो रही है इतनी स्मूथली होती रहेगी?
ये तो कहा नहीं जा सकता कि क्या चीफ जस्टिस करेंगे, पर उनका इख्तियार चीफ जस्टिस का तो है बेंच बनाने और तब्दील करना।
अच्छा, बन सकता है अगर ये दरख्वास्त है तो।
और मेरा ख्याल है इनके पास, चूँकि ये डिले करना चाहते हैं मामले को, ये ये फंस गए, बिल्कुल फंस गए।
हम्म।
अब बेंच किसी में भी ले जाए, वो ट्रस्ट डीड, मैं एक ही बात लेता हूँ, क्या है क्या वो, वो रस्मुल ख़त तो 2006 में नहीं बना सकते ना।
<laughs> कैलिबरी तो चेंज नहीं होगा ना, कैलिबरी तो रहेगा क्या? <laughs> ठीक है सर।
और आ, ये इस वजह से मैंने आपको एक दो मिसालें दी थी ब्रेक में कि एक साहब मुल्क से बाहर थे, पीछे से उनका सिग्नेचर फोर्ज किया गया, तो वो इत्तफाक से 10 साल 12 साल बाद दावा कर दिया जब बैंक ने उस सिग्नेचर पे, तो यूं ही उन्होंने चेक किया, उन्होंने कहा मैंने तो दस्तखत ही नहीं किए, पर पासपोर्ट चेक किया तो उन्हीं दिनों में वो 15 दिन के लिए बाहर गए हुए थे मुल्क से।
जी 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 जी, लोन लिया गया था जी, ठीक।
तो ये जो झूठ बोलता है जो वो कहीं ना कहीं अक्सर पकड़ा जाता है।
हम्म।
ये इन्होंने फॉन्ट अगर कैलिब्री की बजाय टाइम्स न्यू रोमन इस्तेमाल किया होता रस्म रस्मुल ख़त, या टाइम्स रोमन ही किया होता रस्मुल ख़त, तो शायद इन पे कोई
न्यू सर सर जी जी, तो शायद अगर ये कहते कि रोम के ज़माने की ट्रस्ट डीड तब भी लोग मान लेते, अगर इतना बड़ा दावा करते।
अब भी लोग मान लेते।
लेकिन कैलिबरी को चौधरी साहब ने बड़ी प्यारी बात की है जनाब कि अगर नया बेंच बन भी जाता है फर्ज करें, तो ये जो तमाम हकायक हैं क्या ये तब्दील तो नहीं हो जाएंगे सर? ये जब अपनी जगह रहेंगे तो एक बड़ा अहम सवाल है, वज़ीर आज़म साहब के पास सियासी नारेबाजी वो जितनी मर्जी कर ले वो अपनी जगह, कानूनी क्या ऑप्शन बच जाते हैं सर सर्वाइव करने के लिए?
कानूनी ऑप्शन तो सिर्फ ये डिटाई है।
<laughs> अच्छा।
कानूनन कानूनन तो जब तक वो कन्विक्ट नहीं होते या उनके ख़िलाफ़ कोई अदालत का फ़ैसला नहीं आता कि वो नाअहल है या वो आ, किसी ऐसे जुर्म का उन्होंने इर्तकाब किया है जो जिससे वो डिसक्वालीफाई होते हैं, जिस तरह यूसुफ रज़ा गिलानी को आ, इस जुर्म के पादाश में कि वो तौहीन अदालत की उसने, हालांकि मेरा ये राय थी कि वो तौहीन अदालत में वो डिसक्वालीफाई नहीं हो सकते क्योंकि it is not an offence involving moral turpitude, और सज़ा भी उनको छः महीने से ज़्यादा नहीं मिली, उनको सज़ा मिली till the rising of the court, तो वो क्वालिफाई नहीं करते थे, यानी डिसक्वालीफाई होने के लिए वो नहीं थे।
हम्म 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 ठीक है, नहीं करते,
पर सुप्रीम कोर्ट ने एक बेंच, स्पेशल बेंच बनाया, एक नई पिटिशन स्पीकर की को रेफरेंस कराई, स्पीकर तीस दिन आ,
टाइम बाद आगे ले गई वो सर।
ले गई फहमीदा मिर्ज़ा, और फिर उसके बाद उन्होंने उनके ख़िलाफ़, उनके स्पीकर के फ़ैसले के ख़िलाफ़ रिट कर करवा के और यूसुफ रजा गिलानी को।
हाँ जी जी तो सर प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ के खिलाफ क्या ये सब कुछ हो सकता है? क्योंकि वेरी अनलाइकली कि इस वक्त स्पीकर साहब अगर ये कॉन्विक्ट होते हैं, उनको नाअहल तो सुप्रीम कोर्ट अगर आगाज़ में नहीं करती और रेफरेंस भेजने का कहती है तो वेरी अनलाइकली कि वो रेफरेंस भेजेंगे। तो आपको लगता है ये प्रोसेस दोबारा होगा to oust him from the office?
Prime minister के ख़िलाफ़ तो ऐसे केसेस बन सकते हैं जो कि सिर्फ डिस्क्वालिफिकेशन के नहीं, अब तो फौजदारी मुकदमात बन सकते हैं ना।
हम्म ठीक है, ये जिस तरह से सही है तो हम्म ठीक है
अगर ये डॉक्यूमेंट्स वो ये साबित करने पड़ेंगे, पर अगर ये डॉक्यूमेंट्स प्राइमा फेसा जो मैं देख रहा हूँ और जो देखे हैं उस रिपोर्ट में है, ये कैपिटल एफ जी ई की मुलाजमत की हुई है और ख़ुद वजारत उज़्मा का हलफ ले ले रहे हैं इधर, अगर ये इस किस्म के डॉक्यूमेंट साबित हो जाते हैं वो तो वज़ीर आज़म पे तो फौजदारी मुकदमा बनता है, मरियम पे तो बनता ही बनता है कि उसने तो एक डॉक्यूमेंट सुप्रीम कोर्ट में दाखिल किया है
जी। हम्म हम्म अच्छा,
जो कि बज़ाहिर क्या कभी उम्मीद है, कभी वो फेक है,
कि वो फेक होगा, क्योंकि कैलिबरी 2004 या 5 या 6 में तो आने से रहा किसी भी तरह से।
ने आने से रहा। हाँ,
ठीक है, तो बस उसका मतलब मरियम बीबी का सियासी मुस्तकबिल प्राइम मिनिस्टर साहब ने अपने आप को बचाने के लिए न सिर्फ दाव पे लगाया, बल्कि अगर ये साबित हो जाता है, जिसके इम्कानात बहुत ज़्यादा हैं, बल्कि ख़त्म ही कर दिया ना उन्होंने अपनी सियासी वारिस का वक्फे का। सर मुझे, मुझे कहा जा रहा है, सर मैं चाह रहा हूँ कि इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। कुछ चीज़ें और हैं नाज़रीन जो मैं आपके सामने रखूँगा, ख़ास तौर पर Pakistan पीपल्स पार्टी का किरदार क्या रहा पूरी जे I T investigation के दौरान, इस पर बात करेंगे ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद हाजिर है नाज़रीन। चौधरी साहब, एक बड़ी अहम बात है जो आजकल बहुत ज़्यादा दोहराई जा रही है हुकूमती वुज़रा की जानिब से कि सर सी पैक यतीम हो जाएगा, सी पैक रुल जाएगा, किसी बनने नहीं लगेगा अगर हम, अगर हमारी गवर्नमेंट या मियाँ साहब को निकाल दिया गया, उसमें से पैराई में से निकाल दिया गया। तो सर सी पैक क्या देखते हैं आप, सी पैक नहीं चल सकता इनके बगैर?
सी पैक चलता रहेगा। सी पैक एक ग्लोबल मजबूरी, ग्लोबल जो जिस तरह दुनिया जा रही है, वो रूट्स, वो सिल्क रूट जो चाइना डेवलप कर रहा है
हम्म बिल्कुल ठीक है सर, ओबोर के नाम से सर,
यूरोप तक, वो वो गोबी डेजर्ट से भी गुजरेगी और रूस से भी गुजर गई और हो जाएगी।
सर गुजरेगी, बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं, साउथ चाइना सी से भी होकर जाएगी सर।
और ये जो वो क्या वो भी मुतनाज़ा हो जाएगी, नवाज शरीफ चला गया तो।
हम्म
ये CPEC is the route that China wants, shortest route. पाँच लाख साल बाद चीन को आ, कोई ये इंडियन ओशियन और अरेबियन सी तक रसाई मिल रही है, जिससे सारा यूरोप, मेडिटरेनियन यूरोप, सारा अफ्रीका मिल रहा है।
हम्म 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 हम्म। तो वो किसी एक खानदान की वजह से दाव पर नहीं लगाएगा, और ना ये डील खानदान से हुई थी, रियासत Pakistan से सर ये तो डील हुई थी ना।
वो हाँ, रियासत Pakistan से हुई थी। इसका ताल्लुक क्या है? पाँच लाख साल बाद को हिमालय में से ये रास्ता बन के और वो इस तरफ आ रहा है, और वो सफ़र जो कोई बीस हज़ार किलोमीटर्स का है, वो सारा शिपिंग लेन वो दो हज़ार किलोमीटर, ढाई हज़ार किलोमीटर रह जाता है।
हम्म अच्छा रह जाएगा। तो सर ये इस पे एक और बड़ी अहम बात है सर, मैं वापस जेआईटी पे आ जाते हैं, ये तो चूंकि एक ऐसे ऐसे बयानात हैं सर। रहमान मलिक साहब पेश होते हैं जेआईटी में। अब यहाँ पे जेआईटी की ऑब्जर्वेशन है, ये मेरे अल्फाज नहीं है सर, ये उन शकूक व शुबहात को उभार देती है, वाज़ेह करती है जो अक्सर लोग करते हैं। रहमान मलिक साहब नाज़रीन पेश होते हैं और जेआईटी है उनकी इस उनके बयानात के तनाजुर में अपना एनालिसिस देती है। He was clever, speculative, self projectionist, खुद की खुद नुमाई कर रहे थे, चालाकी से काम ले रहे थे, इसके साथ पॉलिटिकली मोटिवेटेड, सियासी कोई उनका जो है वो मकसद था जिस पे वो बात कर रहे थे। And he prima facie gave misleading answers generally based on hearsay. उन्होंने जेआईटी को गुमराह करने की कोशिश की, वो जवाब दिए जो जेआईटी की इन्वेस्टिगेशन को गुमराह कर सकते थे, सुनी सुनाई बातें करते रहे। और अगला, मैं ज्यादा टाइम नहीं लेता, he verified the He prima facie lied that he handed over a document to Lieutenant General Syed Amjad, retired, जो चेयरमैन नैब उस वक्त के थे, उन्होंने झूठ बोला। और भी बड़ा कुछ है, वक्त इतना नहीं है। रहमान मलिक साहब की पेशी पे जेआईटी मुतमईन नहीं थी सर। लोग तो समझ रहे थे कि रहमान मलिक साहब के पास तो पलंदे होंगे, उन्होंने तो क्या कमाल इन्वेस्टिगेशन किया है किया है, वो तो जब जाएंगे तो फिर दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा सर। ये तो, तो कहानी और है।
रहमान मलिक साहब का मौक़िफ़ जो मेरे मेरी मौजूदगी में उन्होंने दिया पीपल्स पार्टी की सीनियर लीडरशिप को, क्योंकि हम जानना चाहते थे, हम वो पीपल्स पार्टी की जानिब से कोई फॉर्मली ये नहीं गए थे कि पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ बयान करने।
हम्म
उन्होंने एक तफ्तीश की थी, उन्होंने एक इन्वेस्टिगेशन की थी जब वो एफ आई ए में एक सीनियर ऑफिसर थे, तो उनका मौक़िफ़ तो इस से मुख्तलिफ है।
हम्म अच्छा,
वो तो समझते हैं कि उन्होंने जो जे I T को डॉक्यूमेंट्स दिए और जो जे I T की रहनुमाई की, वो उसका बड़ा इस्तिफ़ादा ले हासिल किया जे I T ने। पर जे I T का आपने जो पढ़ा है,
सर पॉलिटिकली मोटिवेटेड कह रही है, सेल्फ, बड़ी एक अजीब बात, सेल्फ प्रोजेक्शन है, खुद की खुद नुमाई वहां पे करते रहे कि जनाब मैं तो ये हूं तो मैं तो वो हूं, वो इस तरह की बातें करते रहे। अब ये बात है, इसको चैलेंज कर सकते हैं रहमान मलिक कल को कि जनाब ऐसी तो कोई बात है नहीं, लेकिन Pakistan पीपल्स पार्टी की तरफ से कोई इंस्ट्रक्शन थी जाते हुए उनको?
नहीं, पार्टी की तरफ से इंस्ट्रक्शन तो पार्टी ने तो नहीं भेजा था, जे I T ने तलब किया था उनको, तो तब गए थे।
ऐसा नहीं कहा गया था कि हाथ हौला रखना है या कुछ?
नहीं, कोई जो उनको यही कहा गया था कि जो आपने तफ्तीश की या जो आपके पास जिस तरह है वही आप जाके बताएं।
जी। चलें सर, वक्त हमारे पास चूंकि बिल्कुल ख़त्म हो गया। क्लोजिंग रिमार्क्स में सर, Pakistan तहरीक इंसाफ और Pakistan पीपल्स पार्टी का कोई मुस्तकबिल करीब में मुश्तरका लाहे अमल या किसी एक मेज़ पे बैठ के अपोजिशन करने का कोई इरादा है नवाज शरीफ के खिलाफ?
देखिए, एक बात पे तो मुत्तफिक हैं पीपल्स पार्टी और पीटीआई, और वो है वज़ीर आज़म का इस्तीफ़ा, और दीगर जमातों का भी जो इन जिन का मौक़िफ़ है कि वज़ीर आज़म को मुस्ताफ़ी होना चाहिए, उनसे चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी हमारे चेयरमैन जो हैं, उन्होंने ख़ुसूसन खुर्शीद अहमद शाह साहब को मामूर किया है, ये उनकी ड्यूटी लगाई है कि वो बाकी सब जमातों से, अपोजिशन की जमातों से जो ये सोचती हैं कि वज़ीर आज़म को मुस्ताफ़ी हो जाना चाहिए, उनके साथ गुफ्तगू करें और कम अज़ कम इस मामले पे हो सके तो एक प्लेटफॉर्म पे एक।
ठीक साहब, सर बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त ने ये इंटरव्यू एंकर के तौर पर नहीं, तालिब इल्म के तौर पर किया, क्योंकि आपकी जो कानूनी आरा थी, सियासी आरा से मैं आप इख्तिलाफ कर सकता हूँ आपसे, कानूनी आरा जो है उससे मुझे काफ़ी कुछ क्लैरिटी दी। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त। नाज़रीन, चौधरी Aitzaz Ahsan साहब हमारे साथ मौजूद थे। दीजिए इजाज़त, अल्लाह ने।